जी तो इस लेक्षर में जिस चीज के बारे में हम knowledge जो है वो gain करने वाले हैं that is time series analysis के अंदर जो types हैं वो कितनी किसम की time series के बारे में हमने जितना भी knowledge अभी तक gain किया वो बहुत basic था तो आइस्ता इस्ता हम advance की तरफ रहां दवाएं तो अब जो हम काम करेंगे वो देखेंगे के time series analysis की types कितनी हैं मैं आपको important वाली बताऊंगा there are many many there तो हम आइस्ता हैस्ता इन चीजों को देखते जाएंगे जैसे हम projects की तरफ भी move करेंगे so let's do it अच्छा अगर मैं इसको ts लेकूं तो आप समझ जाएंगे ने time series okay सबसे पहला जब भी आपके पास time series के data आता है कि आपको शायद याद हो मैंने आपको कुछ इस तरीके से चीज बताई थी कि अगर data को चार तरीकों से deal करना हूँ तो हम क्या करते हैं डेटा को relationship देखते हैं उसका distribution देखते हैं कि data की कैसे है फिर हम क्या देखते हैं जी comparison and और क्या था याद है के नहीं distribution comparison यार composition यह चार चीज़े हम देखते हैं data की और आपको मैंने बताया था EDA के बारे में EDA हमने बड़ी detail में किया है जिसको हम descriptive statistics भी बोलते थे याद है कुछ descriptive statistics का क्या आप data के बारे में बाते हैं कि data यह है data वह है data के साथ यह data के अंदर यह चीज़ें मुझूद है let's look into it together correlation हमारा relationship में आ जाता है so that's the thing पहले चीज़ हमारी जब भी हमारे पास time series का data आता है तो descriptive analysis है time series का ठीक है तो हम यहां पर time series analysis की types देख रहे हैं कितने किसम का analysis हम कर सकते हैं time series पे descriptive analysis यह हम इसको exploratory data analysis भी बोलते है exploratory data analysis EDA आपने साद्धा EDA तो किया होगा बड़ा जबर्दस तरीके से time series का जो EDA है this is little bit different than the normal EDA वो भी हम देखेंगे लेकिन उससे पहले हम EDA जो time series में है इसकी कुछ खुसूसियाद देखते है पहले हमारे पास data होता था रोस थे columns थी और हम उनको deal करते थे एक एक instance की base ठीक है ऐसे करके और हम अगर यह वाली row को उठाके यहां पे ले जाते थे यह वाली को यहां पे ले जाते थे doesn't matter a lot क्यूंकि एक row का data आपस में जितना था हर column का वह वैसे का वैसे पूरे का पूरा shift होता था नीचे यह उपर ऐसे हैं हमारे पास वो data उस तरीके से shift होता था and we could plot the data based on those things as it is यानि कि अगर 1,2,4,5,3 ऐसे भी अगर इसको plot कर दिया जाता तो बेतर था it was fine क्योंकि उसका index जो था वो doesn't matter हमारे पास उस वागत matter नहीं करता था data की value matter करती थी time series के data में हमारे पास time की base पे index होता है index का पता है ना कि कितनवा instance है वहाँ पे हम कहते थे कितनवा पहला दूसरा तीसरा चोथा पांच मां यहाँ पे हम कहेंगे time कौन से पे वो data लिया गया था किस time पे और यह 3-4 किसम का time होता है पहली किसम यह होती है कि किस date पे था वो data ठीक है अगर होगी है हमारे पास ठीक है दूसरा होता है किस time पे था तीसरा होता है starting time से कितने minute बाद का data जैसे होता है ट्रेन चलने के पांच मिनट बाद यह हो गया फ्लाइट चलने के पांच मिनट बाद ऐसा हो गया दस मिनट बाद यह हुआ वो एक से मतलब फ्लाइट टेक आफ करने के end ठीक है हम उस data को भी यहां पर consider करते हैं जिसको हम बोलते हैं time stamp के इतने time के बाद अब time stamp अगर बिलकुल आपके time की है के 000000 that is also time data लेकिन अगर आप ऐसे लिए पांच मिनट बाद 10 मिनट बाद 15 मिनट बाद सो यह वाला data इसमें interchangeable भी है and this one is interchangeable to this one exploratory data analysis आपको बताता है कि आपके पास date time का data कैसा है और वो किस तरह convertable है ठीक है कौन सी form में और यही data set आपको बताता है कि अगर आपका data hour hour minute minute second second में है तो आपने इसको कैसे convert करना है second second minute minute and hour hour में या आपने इसको तीन कॉलम में split करना है या आपने यह अंदाजा लगाना है कि यह take off का time था और यह landing का time है इसमें से minus करके आपने flight time कैसे निकाल ने आपकी सारा data वैसे deal होता है जैसे हम पहले करते आए है यह वाला data deal होगा based on the functions in pandas जो date and time का function है ठीक है date and time के data को deal करने की बेहद different किसम की चीज़ें मुझूद है अक्सरोकाद यह data बताया होता है different way में और आपने उसको second second minute minute hour hour में करना होता है और कभी कभार for example एक flight आठ बच के पंदरा मिनिट सुबह की time उड़ी पाकिस्तान से लहौर से ठीक है which is GMT plus five सभी हो गया और यह flight land की Istanbul के अंदर आठ बचे चली है पांच गैंटे का time अगर लगाया जाए तो मैं अगर इसे बोलूं कि यह इसको मैं करता हूँ 14 अब आपके पास एक question matter करता है कि यह पाकिस्तान का time तो हमारे पास GMT plus five है तो इस्तंबोल का GMT कितना होता है किसी को पता है इस्तंबोल का GMT कि इस्तंबोल कितना लिखेंगे तो कितने घंटे का फरक हो गया हुआँ इसका मतलब यह है अगर मैं टाइम और फ्लाइट निकालना चाहूं आई शूड नो के स्टार्ट कब हुई एंड कब हुई एंड प्लस क्या करना है दो गंटे समझाई बात की अगर पाकिसानी टाइम से देखना है कभी कभार आपको GMT की बेस पे माइनस दो गंटे करना होता है देन यूफ तो कलकुलेट ता वहम जब इनल्सिस में जाएंगे हमें फिर पता चलेगा एक और सीज हमने देखने होती है अक्सर अकाद जब योरपियन कंट्रीज में ट्रेवल करते है ना यहां पे एक सीन है डेलाइट सेविंग के नाम से उसके अंदर क्या होता है एक specific months के अंदर एक date दी हुई है कि यहां से लेके यहां तक आपका एक घंटा time में add होना है यहां से यहां तक वो घंटा minus हो जाना है ठीक है उसको daylight saving बोलते हैं क्या मुझे बता सकते हैं कि यह daylight saving किस date से किस date तक होती है इंटरनेट पर इसकी information मुझूद है you can google it ताकि अभी सभी को याद हो जाए जी आप मेरे साथ search करें कि तुम फाइदा होगा अधरवाइस तो हम करी रहे हैं चीज़ें तेलाइट सेविंग कब स्टार्ट होती है यौरप के अंदर क्योंकि जब आपके पास flights का डेटा है यह तो नहीं होना कि सिर्फ पाकिस्तान का डेटा है आपके पास दुनिया का डेटा होगा अगर को बंदा यह एक है कि उसकी करना यौरप नो कि संडे को होती है चेंज हमेशा यह बात याद रखिएगा ठीक है चब्विस मार्च का बताया जा रहा है यहां पर और 29 उक्तूबर का यह रिसेंटली हमारे पास यह चेंज आई भी है ठीक है तो हमारे पास प्लस माइनस यहां पर एक दिन हो जाता है उसकी वज़ा यह है कि यहां पर अंधेरा काफी होता है और लोगों को आफिस जाना पड़ता है इस वज़ा सो रहना टाइम को इंक्रिमेंट लगाई थी यह वही टाइम है जो पाकिसान के अंदर मुशरफ टाइम पिकना जाता आप लेटा आपको बात यहीं पर बता दूं के अंदर सिरफ आपको यहीं नहीं देखना के डेटा किस तरीके से आपको डेटा से डेलेटेड मेटाड़ेटा को भी देखना है अब इसकी मिसाल मैं देता हूं अमेरिका के एक city से flight उड़ी है दूसरे city में land की है पर यकीन मने उनका cities का भी अपस में GMT का तालूक है अमेरिका की बात कर रहा हूं तो यह नहीं आपने कहना कि अमेरिका के अंदर ही हैं कोई मसला नहीं है समझे रही बात की और यह मेटा डेटा में बताया होता है तो टाइम के डेटा को हम इस तरीके से मैनेज करते हैं फिर इसकी बेस पर सारी चीज़ें explore की जाती है यानि के outlier कैसे है outlier किस तरीके से हमने remove करने है noise कैसे निकालने है and there are a lot of methods जो हम EDA के analysis के अंदर देखेंगे के time series का EDA कैसे किया जाता है राइट जी next move करते है फिर अगली चीज़ है time series की forecasting पहला analysis हो गया EDA का जब हमें पता चल गया तो time series के base पे हम time series की forecasting करते है time series के forecast और आपको पता है के forecast जो है अभी हमने पढ़ा है which is called prediction prediction के लिए अगर आपका data clean है तो prediction अच्छी होगी otherwise आपकी prediction नहीं होगी इसका मतलब है कि हमारे पास पहले EDA अच्छा होगा तो फिरा मागे काम कर सकते हैं otherwise नहीं कर सकते हैं ठीक है और इसके लिए model जो use होता है basically यह modeling है अरीमा model यूज होगा फिर एक और model है which is called Sarima ठीक है और हमारे पास अरीमा और सरीमा यह दोनों जो है बेहतरीन तरीके से काम करके हमें forecasting prediction देते हैं based on कौन सी data की properties यानि के time series का noise time series का जो outlier remove हमने की हैं वो time series के अंदर जो pattern आता है time series का trend जो है season जो है cycles जो है इस सारी चुछों को moving average और अगर हम इसकी बात करें सरीमा की this is seasonal फिर सारा वह यह auto regressive integrated moving average इस तरह के और भी काफी हैं तो हर एक की अपनी खसूसियत है खासियत जैसे हम बहुते हैं अरीमा के अंदर auto regressive है लेकिन अगर आपने seasonal trend को ज्यादा forecast करने है जैसे अभी सामा भाई भी दिखा रहे थे data based on the रमजान data या कोविड नाइंटेन का या जो ऐसे season अकर कर रहे है data के अंदर तो उसकी बेस भी आप seasonal data को भी प्रेडिक्ट कर सकते हैं तो सरीमा वुड बी more better than auto regressive और यू विल सी के अरीमा से सरीमा डिफर गरता है based on the seasons found in the data ठीक है फिर हमारे पास तीसरी किसम का analysis जो है यह तो हमने कर लिया time series की forecasting ठीक है यह हम क्या करते हैं based on the previous data हम future data with time predict कर रहे होते हैं हमारे पास time series forecasting के अंदर फिर एक अगली चीज होती है time series forecasting हमने की है और यह ज्यादा तर forecasting होती है आपकी regression type के आप इसके अंदर int को यह numeric value को predict कर रहे होते हैं numeric के बाद regression का उल्ट क्या है जी यह दूसरी form क्या है classification opposite जिसे हम बोलते हैं तो जब हम time series को classify करते हैं there are some other methods to do that और हम क्या करते हैं data को machine learning technique के जरीए हम classify करते हैं और इसके लिए probability जो हमारे पास solutions है वो है अपका random forest algorithm बहुत अच्छे तरीके से use होता है classification के लिए time series के data पे xg boost की लोग बात बहुत करते हैं time series के data पे यह बहुत बैठता है यानि कि जितने boosting and bagging के algorithm है यह इसके उपर काम करते हैं time series के data पे इसके उपर support vector machine भी लग जाता है और neural svms और आपका artificial neural network भी इसके उपर चल जाते है यानि के neural network के different models artificial में रहने देता हूं लिखने के लिए just to be on the safe side neural networks ठीक है तो there are many models which can help us classifying things based on the time series data सही है समझा ही बात की classify हम करते हैं अगर दो classes है ज्यादा भी का और कम भी का दो classes हमारी फिर हम क्या करते हैं पूरा time series का data लेते हैं हम उसको फिर classify करते हैं कैसे गर्मियों में ice cream ज्यादा भी की एक class सर्दियों में ice cream कम भी की दूसरी class तो based on the data we can classify our seasons as well तो time series के अंदर जितनी भी चीज़ें उसको अगर classification में convert करें that will be called as time series classification by the way यह जो मैंने forecast बताई है इसका मतलब होता है previous की base पे future बताना इसको हम regression अगर separate भी कर लें तो it's fine अगर हम time series regression भी बोलें तो वही चीज़ है अगर हम कोई model use करके regression problem को deal करें time series में तो regression होगी otherwise classification होगी forecast is based on the previous data हम future की कोई भी prediction कर रहें ठीक है regression साथ में लिख देता हूं ताकि आप confused ना हो regression भी हम करते हैं तो four number है हमारे पास time series का analysis जिसकी एक बहुत यह अला टाइप है जिसको हम बोलते हैं time series decomposition साथा अलफाज के अंदर बड़े time series के data को छोटे में convert करना मैं भी आपको एक example देने लगा हूं आपको अच्छे तरीके से समझ आ रहेगी यह time series का data है यह कितने हिसों में टूट सकता है जी एक दो तीन यह चार हिसे बन जाएंगे तीन कट लगाने के बाद सो अगर हम data को बड़े हिस्से को छोटे-छोटों में divide करें based on the seasons one thing cycles another thing या कोई भी ऐसा pattern जो time series के data में आ रहे है हमारे पास उसको time series decomposition बोलते है अगर आपको याद हो उन्होंने डीकंपोज किया था data को to find the cycles या patterns या seasons inside the data तो हम बड़े data पूरा data उसमें multiple seasons है तो हम season wise अपने data को डीकंपोज कर सकते हैं या different other हम trend जो है long term data से short term data की तरफ जा सकते है या short term data से अगर हम छोटे-छोटे trends को मिलाकर long term बनता है तो उसको अगर काटेंगे तो सारी बात हमारे पास short term गया जाएंगे यानि के इंटों को मिलाकर घर बन रहा अगर दिवारें के रही जाएंगी तो डीकंपोज होके हम इंटे हम अपने पास वापश ले सकते हैं तो basic building block से हम उपर जाते हैं तो time series decomposition होती है और time series decomposition को further तीन चीज़ों में डिवाइड किया जाता है मैंने आपको बता दियें सिर्फ write down करने के लिए आपको मैं यहां पे लिखवा देता हूं पहली है जी हमारे पास ट्रेंड अगर आप trends के अंदर किसी चीज़ को डिवाइड करें तो यह होता है आपका long term direction जो हमने पहले भी देखा है of time series trend के अंदर अगर आप डिवाइड करें कि काहां पे trend positive था काहां पे negative था उसकी बेस पे second energy आपका seasonality की बेस पे third energy आपका residual की बेस पे यानि के error of prediction कितनी है जब आप किसी चीज़ को predict कर रहे होते हैं तो error of prediction कैसे आती है जब आप बड़ी चीज़ों को divide करते हैं यह तीन मिलके एक अच्छी prediction दे रहे हैं यह वाला चोथा जो जब इनके साथ मिलता है इसकी error of prediction बढ़ जाती है आपको याद है ना हमने हिस्सों 6-7 हिस्सों में decompose की थी चीज़ें और फिर हमने एक एक हिसा चेक किया था one-to-one फिर हमने 50-50 किया फिर एक को निकाल के चेक किया था cross validation वगरा तरीका जो था तो यहां पी हम residual चेक करते हैं अपने time series के data का we will do that inshallah फिर आता है spectral analysis the fifth one spectral analysis spectra क्या होता है spectrum या spectra क्या होता है यहां पर हमने बात की trend की season की और residual की decompose करने की यहां पर हम बात करते है cycles की अगर हम एक ऐसा analysis करें which gives us a kind of technique जो identify करें साइक्लिक पैटरंज इन डेटा उसको हम स्पेक्ट्रेल अनलेसिस कहते हैं यानि के वेरियेशन स्पैसिफिक वेरियेशन इन डेटा तो यह पकाइदा अनलेसिस हैं मुझ उठाके नहीं कह देते कि यह एक cycle बन गया हमारे अनलेसिस हमें बताते हैं कि cyclic पैटरंज एक डेटा में कैसे और कहां से कहां तक चल रहे हैं और मैने तिंग्स इंवाल्विन स्पेक्ट्रल अनलेसिस यह चोटी सी टर्म नहीं है इसके पीछे काफी अनलेसिस भी है हमारे पास ठीक है ओके अब यह आप पे डिबेंड करता है इन पांच में से आपने कौन सा अनलेसिस चूज करना है फॉर यॉर ओन प्रोजेक्ट ठीक है मैं आपको दوبारा रपीर कर देता हूं दुबारा यह रपीट एक चीज की होती है पहला अनलेसिस है हमारा ए डिए यह तो मस्ट है आपने करना ही करना है तो प्रीब्र्सेस नट आपने एडिये करना है हमेशा टाइम सीरिज के डिटा का और जो बन्दा एडियेक करता है न एक लफ़ बोला गया है कि ये यूजर्स का डेटा है फूरण से सेंस बननी स्टार्ट होगी सेंस बनेंगी तो फ्यूचर प्रेडिक्ट कर पाएंगे तो अनू आप नू पता ना होए कि कोई चीज किस तरह काम कर दी है तुझे लोग का नू खेदस ने क्या हैं जगाम कर दी सिंपल वही बात कि खुद को पता नहीं है पुर्लों को बताना है कि ये दस दिन बाद ये होने वाला है अक्सरुकाद आपने देखा होगा ना पाकिसान में गली महलों में एरिया के अंदर बातें मशूर हो जाते तें कि एक बंदा कह रहा तो वारवले दिन क्यामत आ रही हैं हैं ही हाथ देख ऐसी चीज़ें सो डिर अर मैने तिंग्स जो प्रडिक्ट कर रहे होते हैं लेकिन मैंने आपको वही बात कही कि यह हमारा क्रिस्टल बॉल है मैजिक के बगार आपका फ्यूचर प्रडिक्ट आप कर सकते हैं मिसाल छोटी सी दूँ आप अपने एक्सप डेटा इंक्रीज यो नालेज बाई 10 टाइम्स नॉर्मल डेटा की निस्बत डिस्क्रिप्टिव अनलेसिस अफ टाइम सिरीज डेटा इस मच बैटर क्यों आपको यूनिट्स का पता चलता है कि कौन सा यूनिट कैसे है फॉर एक्जैंपल अगर डिग्री सेल्टी ग्रेड है ना एक सेल्सियस इसको फॉरन हाइट में कैसे कनवर्ट करने है यह आप किसी हो अगर आपको वैसे कहेंगे ना सीखो कोई नहीं सीखता लेकिन जब सर पर बड़ी पड़ी होगी ना देन यू विल नर्न के अच्छा इसको ऐसे करने है क्योंकि कुछ ऐसा डेटा भी होता है जो डिग्री सेंटिग्रेट पर डिपेंड करता है अब अक्सर अकात अमेरिका के अंदर बात होती है जब भी टेंपरेचर की वह सिरफ डिग्रीज कह देते हैं अगली गली नहीं दास देखे क्या है वहां पर माइनस में बताएंगे नहीं पागल होगी इतना कम टेंपर वर्सिस किलोमेटर यह क्या चीज होती है मैट्रिक यूनिट्स और दूसरे यूनिट्स यह जो अमेरिकन कहते हैं ना दो फुटबाल ग्राउंड हो जितना फासला चार ब्लॉक्स जितना फासला जितना साधे पिंड़ा है चिकंदे ने सौरी मैं पंजाबी की तरफ शिफ् तो वो चीजें जो मैटर करती है ना वो यहां पर टाइम सीरीज में बड़ी करती है अब आपके पास डेटा आजए तो उसी तर फड़े के वह यह ना सेर अपना के यह रहा की हो गया अगर आपके पास आ जाए कि इतने स्टेप्स दूर है अगर वड़ा लंबा बंदा आय ठीक है बड़ा पच्टा हो गए माइल्स किलो मेटर तेर मैनी मैनी तिंग्स आउट देर ठीक है फिर आपको यह भी अंदाजा अक्सर अकात लगाना होता है खुद से आपको बता दिया गया है कि फ्लाइड का डेटा यह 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 यहां से वहां पर ट्रेवल की फिर आपको का जाता है calculate the price of fuels जहाज ने इतना फ्यूल लगाया लेकिन प्राइज नहीं बता रहे हो तो आपको क्या करना होता है उस दिन की प्राइज देखनी होती है जाके online database से कि उस दिन प्राइज क्या थी उस country में जहां से फ्यूल फिल हुआ so there are many opportunities जो data आपके पास नहीं भी है आप उसको भी add in कर सकते है time series के data में अगर फैसलाबास से flight उड़ी है उन्हों temperature का नहीं बताया वो यह कह दिया उन्होंने कि इस्तंबुल में 3 degree कम temperature था आपको तो पता चले गया 3 degree कम था लेकिन आपको कैसे पता चलेगा कि उस दिन पाक basis को भी चानबीन करना पड़ती है to make the sense out of the data so please अपनी आँखे खुली रखिए अगर time series के data में and believe me अगर आप इसको अच्छे तरीके से deal करते है EDA को आगे वाले काम ऐसे चुटकियों में होने क्योंकर model train करना को बड़ा मसला नहीं है data में घलतियां find out करना बड़ा मसला है reason फिर चोटा data set होता है just imagine 10 साल का data इसको 365 दिन से multiply करें हर गेंटे का data हो कितना data होगा फिर अक्सर उकात आपने एक time से दूसरे time का data खुद सेंपल आउट करना होता है तो sampling का आपको पता होना चाहिए कि मैंने कौन सा sample लेना है बतलब आपके पास हर second का data है और अगर हर second का 10 साल का data लें तो आपका अच्छा खासा data बनता है ठीक है कैसे आप रुजाना के second calculate करें उसको 10 साल से multiply करें कितना data है पांच गुना data को कम करना है न आप हर क्या करेंगे पांच साइकिंड का data लेने ही साथ गुना कम करना हर minute का data लेने ही तो आपकी calculation इतनी heavy speed के साथ reduce होगी कि आप अंदाजा करें कि एक जगा पे 6 million data set है आपने फॉरन एक minute का data set लिया sample में वो एक million रह गया point समझ रहे है so there are many things which you can use to reduce the sample ठीक है और उसके बाद अगली चीज आती है विलकुल अभी जो बात की गी है time binning आप क्या करते हैं पहले पांच साल का data उससे अगले पांच साल का data उससे अगले पांच साल का data आप इस तरीके से इनके उपर भी sampling कर सकते है राधर देन taking samples from each year आप पांच- meaning बोलते हैं ठीक है और यह बड़ा matter करता है याद रखें कि data जितना ज्यादा है उतनी accuracy तो आती है लेकिन अगर data आपका seconds में है और fluctuate कर रहे है ना वह white noise में convert होना start हो जाता है क्योंकि वह smoothness नहीं दे रहा था आपको pattern तो अकसर उकाद हर पांच चीजों का लोग average भी ले और यह sensors का data बहुत important है और आगे आने वाली दुनिया में हर चीज़ डिजिटल हो रही है और sensors का data आपको पता ही है आप वाच लगाते हैं अपना आपके पास जो report आती है कि आपने इतने घंटे अपना mobile phone यूज किया है या इतने दिन आपने call की है यह आपको तो नहीं पत इसकी मिशाल बड़ी अच्छी देने वालों एक बंदे ने वह जो अलादीन का चराग रगड़ा बीच में से इतना सा जिन निकला तो कहता जो हुकम मेरे आका आगे से वो जिसने रगड़ा था वो कहता यार सामने 20 मर्ले के कोठी बना वहां पर दो कनाल का प्लाट बना दे यहां पर एक बड़ी सारी काड़ी होनी चाहिए तो और भी पांसाथ काम बताए समझ रहे हैं मेरे से आप बड़े जिन वाले काम करवा रहे हैं नोट बिल्ट फॉर दै इस वज़ा से अपने हाथ गंदे करना स्टार्ट करें बड़े डेटा सैट पर बात चो तुसी जूनियर डेटा एनलिस लागके तानू कहें के तुसी को जो हुकम मेरे आका हो कवे के ट्यालय पर चेव लियन डेटा ठीक है बड़े ज देआर्ट रखोलक करना स्टार्ट करें सांप्लिंग के टेकनीक को सीखें आया हा आपने हर पांचम्पंड सैंपल को एकठा लेना यह हर पांच-पांच साल चाले लेना अब फो एकश्मा को सितök आपक वस्फैंग नहीं करने नहीं, have patience, रुको जरा, सबर करो, and you will learn it. ठीक है? अब ये पाँच टाइपS, EDA, time series की forecast, जिसमें अरीमा सरीमा आगया, time series classification and regression, ये मैंने एकठी कर दी हैं, total 6 हैं वैसे, time series decomposition, this is another type, and then spectral analysis, अगर इन 6 के 6 को मिला लेना, आपका portfolio ये हैवी किसम का strong हो जाएगा, एक ही project बेशक कर लें, लेकिन बताएं जरूर, वो कहते हैं ना, जितना आप बताओगे, उतना बिकेगा, अगर आप data को नहीं न, describe करेंगे, कि मेरा data ये, मेरा data वो, और major output, किसी को नहीं पता चलना कि अरीमा लगाया, सरीमा लगाया, क्या किया है, आपने बड़ी बात कहनी है, मतलब ये, पाकिस्तान का पिछले 20 सालों का data, ये कहता है कि पाकिस्तानी लोगों के bank account, पाकिस्तान से बाहिर इतने हैं, और 2001 से 2010 तक इतना रुपया बाहिर गया है, 2010 से 15 तक इतना गया है, 20 से इतना गया है, इन तीन सालों ने पिछला भी record तोड़ दिया, तो ये बाते हैं जो आपकी चीज़ को selling point में लेके जाती है, ये नहीं लेके जाती है, मैंने 20 साल का data analyze किया, किता होएगा पाई, अजी करिये, जब तक आपने output नहीं बतानी, तो चीज़ों का sell करना सीखे, market करना सीखे, अगर आप marketer अच्छे नहीं है न, बेशक जितना मर्जी बड़ा आपने काम की है, वो कुछ नहीं होना उसका, वो बात करते होते हैं हमारे senior, के एक बंदा जो presenter अच्छा है न, उसको बेशक कम आता है, वो उस छोड़ी काम को present करके ज्यादा दाद receive कर लेता है, एक बंदा जिसको ज्यादा आता है, लेकिन वो सामने जाके काम पे टांगने लग जाती है, वो अच्छे तरीके से आगे move नहीं कर पाता, so believe me, if you do something, spend your time, अगर आप एक दिन का काम कर रहे हैं, उस पे तीन दिन लगाए, एक दिन बनाने में, उससे एक दिन पहला सोचने में, और तीसरा उसको इंप्रूव करने में, कभी fast and forward ना चले हैं, सोचे, बनाएं, इंप्रूव करें, ठीक है, फिर finalize करें ओके हो गारी, so these things matters a lot, अब मैं यहां पर एक और ब्रेक लेता हूं,